Welcome everyone. Chapter four में हम पढ़ पढ़ रहे थे पिछली क्लास में जल आघात। जल आघात मतलब वाटर हैमर। हैमर क्या होता है? हथौड़े, हथौड़ा। हथौड़ा जब कहीं पीटते हैं तो एक अजीब सी आवाज़ आती है, नॉकिंग आवाज़, जिसे हैमर का आवाज़ कहते हैं। लेकिन वाटर हैमर में क्या होता है, जब पानी किसी चीज़ से टकराती है तो क्या करता है, एक आवाज़ निकालता है जिसे हम वाटर हैमर कहते हैं। ये आवाज़ कब आती है? तो इसके लिए जब कोई पाइप होता है, उस पाइप में कोई द्रव बहता है। मानिए यहाँ पे कोई पाइप है, उसके अंदर कोई द्रव जैसे कि पानी, पेट्रोल, डीजल कुछ भी बह रहा है, और अचानक इस पाइप का वाल्व बंद कर दिया जाए। वाल्व बंद करेंगे तो अचानक बंद करने से क्या होगा कि जो गतिज ऊर्जा पानी के अंदर थी वो क्या होगा, ये रुकावट के कारण कन्वर्ट हो जाएगी गतिज ऊर्जा। देखिए ऊर्जा तो नष्ट होगा नहीं, कुछ ना कुछ ट्रांसफर होगा, तो गतिज ऊर्जा ट्रांसफर होकर प्रेशर ऊर्जा में बदल जाती है, यानी दाब ऊर्जा में। तो इस पाइप के अंदर आपका दाब बढ़ जाता है, यानी प्रेशर बढ़ जाता है पाइप के अंदर, तो पाइप फटने का डर रहता है। और दूसरी बात, एक बैक वाल्व बंद करने से जो पानी रहता है टकराता है इस वाल्व से और पाइप के दीवारों से टकराता है, तो एक आवाज आती है, नॉकिंग आवाज, जिसे ही हम क्या कहते हैं, वाटर हैमर इफेक्ट कहते हैं, या हैमर ब्लो कहते हैं, जल आघात या प्रघात। ठीक है, यही होता है वाटर हैमर। अब वाटर हैमर किस पे डिपेंड करता है? तो नलों में जल आघात दाब तीव्रता पर डिपेंड करता है, तो सबको पता है। अब दाब देखिए, दाब कैसे बढ़ेगा घटेगा, तो यह तीन चीजों पे डिपेंड करेगा। जैसे ही ये पाइप है, इस पाइप के अंदर एक वाल्व है, इस वाल्व को बंद करेंगे, पानी मानिए बह रहा था, वाल्व बंद कर दिया। वाल्व जैसे ही बंद करेंगे तो वाल्व आराम आराम से बंद कर रहे हैं या कि तुरंत बंद कर दे रहे हैं, इस पे डिपेंड करेगा कि हमारा वाटर हैमर कितना मतलब ज्यादा खतरनाक होगा। अगर गति बहुत ज्यादा है, प्रेशर भी बहुत ज्यादा है, वाल्व एक बैग बंद करेंगे पाइप फट जाएगा। इसलिए वाल्व को आराम आराम से बंद करते हैं, जिससे कि पाइप के अंदर प्रेशर धीरे धीरे बढ़े और धीरे धीरे कम होता जाएगा। दूसरा, पाइपलाइन की लंबाई।
अगर पाइप की लंबाई बहुत ज़्यादा होगी तो उससे क्या होता है कि प्रेशर वेव जो होता है पूरे पाइप में ट्रेवल करता है तो एक जहाँ पे भी प्रेशर कम रहेगा वहाँ पे प्रेशर चला जाएगा। उससे क्या होता है, पाइप फटने का डर कम रहता है। अगर पाइप छोटा है और प्रेशर वेव वहीं रह गया तो फटने का डर ज़्यादा होता है। ठीक है। तीसरा होता है प्रत्यास्थता, मतलब द्रव तथा पाइप के पदार्थ के प्रत्यास्था गुण, यानी पाइप और द्रव का इलास्टिक प्रॉपर्टी कैसा है, यानी पाइप जो है किस पदार्थ का बना है। अगर पाइप आपका रबड़ का बना होगा तो क्या होगा, जैसे ही प्रेशर बढ़ेगा आपका रबड़ का पाइप फैल जाएगा तो पाइप फटेगा नहीं फटेगा। लेकिन अगर वही कंक्रीट का है, कंक्रीट का है, ईटा पत्थर का है या किसी ऐसे पदार्थ का है जो प्रेशर बढ़ने पर फट जाता है तो क्या होगा, फट जाएगा। और अगर जैसे कि क्या होगा कि दाब जो है, अगर क्या होगा, अगर आपका रबड़ का पाइप रहेगा तो फैल जाएगा, फैल जाएगा तो आयतन बढ़ेगा तो प्रेशर क्या है, ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर गिट्टी का है, लोहे का है तो उसमें पाइप फैलेगा नहीं फैलेगा तो प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस पे भी डिपेंड करता है कि पाइप किस मटेरियल का बना है और पाइप के अंदर बह क्या रहा है। अगर हवा बहेगा तो हवा तो कंप्रेसिबल, वो कंप्रेस हो जाएगा वहीं पे, तो हवा से कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं रहता है, गैस से उतना दिक्कत नहीं रहता, लेकिन अगर द्रव कोई बह रहा है तो फटने का चांस ज़्यादा रहता है। हवा भी है, अगर हाई प्रेशर पे है तो फट सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हवा नहीं, हवा से नहीं फट सकता है। अब इसको दूर करने के लिए दो चीजें हैं, पहला सर्ज टैंक, दूसरा क्या है आपका Anchor block. तो सर्ज टैंक क्या होता है, सर्ज टैंक आपका एक टैंक होता है, टैंक मतलब इसमें पानी इकट्ठा किया जा सके। तो यह देखिए यहाँ पे एक सर्ज टैंक का फिगर आपके सामने दिख रहा होगा, यही है सर्ज टैंक। ये टैंक है जिसमें पानी इकट्ठा होगा। इस टैंक में ऊपर हवा रहती है और नीचे पानी रहता है। पानी कहाँ से आता है, इसी पाइप में, पाइप से पानी बहता है, इसी पाइप से इसमें इकट्ठा होता रहता है, फिर ये पाइप पानी इधर जाता रहता है। ये सर्ज टैंक जनरली वहाँ उपयोग करते हैं जहाँ पे पाइप फटने का डर होता है। और टरबाइन, इसका उपयोग हम करते हैं टरबाइन के पास। देखिए हम पिछली क्लास में पढ़े थे थर्मोडायनेमिक्स में स्टीम टरबाइन, स्टीम टरबाइन पढ़े थे, लेकिन हम हाइड्रोलिक्स में पढ़ेंगे जल टरबाइन या वाटर टरबाइन। तो वाटर टरबाइन में कौन सा उपयोग होगा, वाटर होगा। स्टीम टरबाइन में स्टीम उपयोग हो रहा था। तो देखिए यह आपका स्टीम टरबाइन। अब इसको चलाने के लिए कुछ चाहिए तो या तो भाप दीजिए या तो पानी दीजिए। तो यहाँ पे हम पानी देंगे ना कि भाप। तो यहाँ से पानी कहाँ से आएगा? नदी के डैम से आएगा या रिजर्वायर से आएगा? रिजर्वायर मतलब जहाँ पानी इकट्ठा होता है। तो यहाँ रिजर्वायर मानिए नदी का डैम है जहाँ पे पानी इकट्ठा हो रहा है। तो यहाँ रिजर्वायर में पानी है, यहाँ से पानी पाइप के रास्ते टरबाइन तक भेजना होगा। तो एक पाइप बनाएँगे जिसे पेन स्टॉक कहते हैं। तो ये पाइप है जिसको कहते हैं पेन स्टॉक। अब यह पेन स्टॉक जो होता है वह या तो कंक्रीट का बनेगा या तो स्टील का बना होता है। और यह फटने का डर होता है जब वाटर हैमर होगा। मानो यहाँ पे भी वाल्व लगा दिया, टरबाइन बंद भी तो करना होता है। मानो टरबाइन में कोई गड़बड़ी है, तुरंत वाल्व बंद करेंगे तो ये पाइप फटने का डर रहता है। इसलिए यहाँ पे एक सर्ज टैंक लगाते हैं जो क्या करता है, जैसे ही वाल्व को तुरंत बंद किया गया, जो पाइप में पेन स्टॉक में पानी रहता है उसका प्रेशर बढ़ता है। प्रेशर बढ़ने से क्या होता है, द्रव ऊपर चढ़ने लगता है इसमें सर्ज टैंक, यानी ये जो खाली हवा है इसमें जाके पानी भरने लगता है, तो जिससे पाइप फटने से बच जाता है, यानी प्रेशर धीरे धीरे कम हो जाता है इस पाइप। और पहला काम हो गया कि सर्ज टैंक का कि वाटर हैमर से पाइप को बचाने के लिए, यानी पाइप फटने से बचाने के लिए। दूसरा काम इसका ये होता है कि टरबाइन को जो पानी की आवश्यकता कभी कम कभी ज़्यादा होती है। देखिए टरबाइन क्या है कि एक कांस्टेंट स्पीड पे चलती है। टरबाइन हमेशा एक कांस्टेंट स्पीड पे नाचना चाहिए। और अगर टर जनरेटर मानो एक टरबाइन से दो जनरेटर जोड़ दिया गया, लेकिन हमें समय के साथ बिजली की खपत कम बेसी करना होता है, तो इसलिए एक जनरेटर मानिए बंद कर दिए, दूसरा जनरेटर चल रहा है, तो पानी की सप्लाई कम करना पड़ेगा। तो पानी की सप्लाई कभी कम करेंगे कभी ज़्यादा करेंगे, तो टरबाइन में कभी ज़्यादा पानी की जरूरत होती है, कभी कम पानी की जरूरत होती है। तो इसको कम बेसी करने के लिए सर्ज टैंक में मानो अगर यहाँ पानी में कुछ कचरा आ गया और टरबाइन में पानी पूरा चाहिए, तो जो सर्ज टैंक में पानी होता है वही इसमें आने लगता है। जब टरबाइन को ज़्यादा पानी चाहिए तो सर्ज टैंक का पानी इसमें आ जाएगा। जब टरबाइन को कम पानी चाहिए तो ये क्या होता है, वाल्व बंद करते हैं, सर्ज टैंक में पानी भर जाता है। कहने का मतलब ये है कि टरबाइन में जब ज़्यादा पानी चाहिए होगा तो सर्ज टैंक से पानी आएगा, अगर कम टरबाइन में पानी चाहिए तो सर्ज टैंक क्या करेगा, एक्स्ट्रा पानी इकट्ठा कर लेगा। तो सर्ज टैंक क्या कर रहा है, एक रिजर्वायर के रूप में काम कर रहा है जो पानी को जरूरत के हिसाब से कम बेसी टरबाइन को दे रहा है, जिससे टरबाइन क्या कांस्टेंट स्पीड से चलती रहेगी।
तो ये के फ्लक्चुएशन को कम करता है, यानी टरबाइन को एक कांस्टेंट या अच्छे से पानी सप्लाई करने का काम। दो काम होता है सर्ज टैंक का, ठीक है, इसमें कोई डाउट? पहला है वाल्व बंद करने पर प्रेशर हैमर, वाटर हैमर से बचाने के लिए, ठीक है। दूसरा होता है विसर्जन को कम बेसी करने के लिए, यानी पानी बहाव को कम बेसी करने के लिए इस टरबाइन में। और कभी-कभी पूछ लिया जाता है सर्ज टैंक कहाँ लगाया जाता है, टरबाइन के पास, रिजर्वायर के पास या बीच में। तो इस बात को याद रखिए कि सर्ज टैंक हमेशा टरबाइन के नज़दीक लगाया जाता है। यह सर्ज टैंक टरबाइन के जस्ट पास में लगाया जाता है, जिससे कि पानी का फ्लक्चुएशन टरबाइन को जैसे ज़रूरत के हिसाब से पानी जाता रहे। दूर लगाएंगे तो पानी पाइप में ही रुक जाएगा, इधर मतलब पानी उतने आसानी से इस टरबाइन के फ्लक्चुएशन को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। जितना नज़दीक लगाएंगे टरबाइन के उतना सही पानी ये सर्ज टैंक दे पाएगा। उम्मीद करते हैं इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि टरबाइन सॉरी सर्ज टैंक का दो काम होता है। पहला, वाल्व बंद करने से दाब परिवर्तन जो होता है उसको नियंत्रित करना, जिसे जल आघात कहते हैं। दूसरा, पानी के मात्रा को नियंत्रित, जल की मात्रा को नियंत्रित करना टरबाइन में। दो काम होता है। चलिए इसके बाद Anchor block देखते हैं। Anchor block का काम यही होता है कि पाइप जो होता है, मानिए प्रेशर, वाटर हैमर से प्रेशर बढ़ गया, तो मानिए देखिए तिरछा पाइप है, तो मानिए यहाँ पे वाल्व है, वाल्व बंद किए तो यहाँ प्रेशर बढ़ा है, ऐसे प्रेशर जा रहा है वापस, प्रेशर पाइप में बढ़ गया, तो यहाँ जहाँ पे मोड़ वोड़ पाइप का रहता है ना, वहाँ पे ये पाइप खुलने का डर रहता है या टूटने का डर रहता है, निकलने का डर रहता है, निकलने का डर रहता है। तो इसलिए जहाँ पे मोड़ रहता है, पाइप का मोड़ वोड़ रहता है, वहाँ पे एक Anchor block या थ्रस्ट ब्लॉक लगा देते हैं। थ्रस्ट ब्लॉक Anchor block के ही तरह होता है, वो भी अभी बताएंगे कि सबसे पहले समझिए Anchor block क्या होता है। तो देखिए Anchor block का उपयोग वहां करते हैं जहां पाइप रहता है, पाइप मानिए पाइप ये है और यह पाइप धरती के ऊपर है, धरती के अंदर नहीं है। पाइप धरती के अंदर भी डाल सकते हैं, धरती के ऊपर भी डाल सकते हैं। धरती के ऊपर मतलब सतह पे। तो ये जो पाइप सतह के ऊपर रहता है उसमें Anchor block की जरूरत होती है। आप देखेंगे कई पाइप आपके ऊपर दिखता है, मतलब रोड पे दिखता है साइड में, और कई धरती के अंदर रहता है जो दिखता नहीं है। तो Anchor block हमेशा वहां लगाते हैं जहां आपका पाइप सत ऊपर दिखता है। धरती के अंदर रहेगा तो पाइप हिले डुलेगा, नहीं हिले डुलेगा, धरती के अंदर मिट्टी से दबा रहेगा तो हिलता डुलता नहीं है, तो ये पाइप खुलने का निकलने का डर कम रहता है। लेकिन जो धरती के ऊपर रहते हैं वो क्या है कि मानो प्रेशर बढ़ेगा तो पाइप हिलेगा, हिलने से क्या होगा, पाइप निकल सकता है। तो इसी से बचाव के लिए हम Anchor block, थ्रस्ट ब्लॉक लगाते हैं। तो Anchor block देखिए, छड़ गिट्टी सीमेंट का एक कंक्रीट बना के और यहीं जहां मोड़ रहता है वहीं पे एक एकदम गिट्टी का सॉलिड बना के पूरा पिला देते हैं। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा चौकोर, ये क्या है, यहाँ पाइप मुड़ा हुआ है, वहीं मोड़ पे यह देखिए छड़ है, छड़ के चारों तरफ एक गिट्टी का मिला के पूरा एकदम पिला दिया जाता है, एकदम बॉक्स बना दिया जाता है कि पाइप हिलेगा ही नहीं तो निकलेगा क्या, ऐसा बना दिया जाता है। ठीक है, तो यही होता है Anchor block. Anchor block क्या करता है, पाइप को, पेन स्टॉक पाइप को फिक्स करने का काम करता है, फिक्स कर देगा। मानो यहाँ पे छड़ गिट्टी डाल के पाइप को फिक्स कर दिया गया, पाइप हिलेगा ही नहीं तो निकलेगा क्या। सेम यही काम होता है सिर्फ Anchor block का, जो कि बहुत ही इजी है। ऐसे ही थ्रस्ट ब्लॉक लगा देते हैं, थ्रस्ट ब्लॉक सिर्फ एक साइड लगा देते हैं जिससे कि पाइप उस साइड में फेंकता नहीं है, निकलता नहीं है। वो भी काम निकाल, पाइप को निकलने से बचना बचाना होता है। तो पाइप को निकलने से, प्रेशर वाटर हैमर से पाइप टूटे नहीं, फूटे नहीं, निकले नहीं, इसके लिए क्या है आपका Anchor block लगाते हैं। और सर्ज टैंक भी उसी लिए लगाते हैं कि वाटर हैमर के कारण आपका पाइप फटे नहीं या निकले नहीं। एक तो ये हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट साइफन। साइफन क्या है, बहुत इजी है, एक पाइप की तरह होता है। पाइप ऐसा पाइप जो मुड़ पाए। तो देखिए आपके फिगर में साफ दिखेगा, आपके फिगर में सामने दिख रहा होगा कि यहाँ ई, देखिए यह एक जल का स्रोत है, जल का स्रोत मतलब एक टैंक है, और यहाँ पे भी एक टैंक है, दो टैंक है, और दोनों टैंक जो है एक पहाड़ी के, इसके बीच में एक पहाड़ी है, पहाड़ी है तो क्या होगा, देखिए हम यहाँ से अगर चाहें तो पानी को ऐसे छेद करके भी, पहाड़ को काट के छेद करके यहाँ से यहाँ पानी भेज सकते हैं। कैसे? ग्रेविटी के कारण। ग्रेविटी के कारण पानी क्या रहेगा, धीरे धीरे यहाँ से बहता हुआ यहाँ पहुंच जाएगा टैंक में। लेकिन बीच में पहाड़ है, काट के छेद करना बहुत मुश्किल है। तो उससे अच्छा है कि हम पहाड़ ना काट के, पहाड़ ना काट के यहाँ पे पहाड़ के ऊपर ऊपर से एक साइफन लगा दें ऐसे।
ऊपर ऊपर से लगाना आसान होगा, क्यों? क्योंकि पहाड़ काटना नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे यह दिखेगा ई, डी और एफ, यह एक Syphon है, ई डी एफ। Syphon मतलब एक पाइप की तरह है जो नीचे से पहले ऊपर जाएगा फिर ऊपर से नीचे की तरफ आएगा। और यहाँ देखिए टैंक जो ए है वह थोड़ा सा ऊपर है टैंक बी से, टैंक बी जो है थोड़ा सा नीचे है। तो Syphon में यह होना जरूरी है, अगर टैंक ऊपर रहेगा तो पानी नहीं जाएगी। और यह कैसे पानी जाता है इसके पीछे क्या है, देखिए वातावरण का दाब हमेशा ऊपर से लगेगा। पानी अगर खुला हुआ टैंक तो एक वातावरण का दाब लगेगा इस पानी पे, फिर यह पानी का दाब यहाँ नीचे लगेगा। तो बिंदु ई पर दाब बहुत ज्यादा होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ से वातावरण का दाब फिर पानी का दाब दोनों जोड़ेंगे तो ई पर प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, प्रेशर ज्यादा हो गया। बिंदु डी जो है वह क्या है, ऊपर है, सतह के भी ऊपर है, यानी यहाँ पे देखिए वातावरण का भी दाब नहीं लगेगा, पहली बात। दूसरी बात, जैसे जैसे ऊपर जाते हैं प्रेशर घटता जाता है पाइप में। क्यों घटेगा? ऊंचाई के कारण। तो यहाँ पे प्रेशर, बिंदु डी पर प्रेशर कम है, बिंदु ई पर प्रेशर ज्यादा है। तो जब प्रेशर एक जगह ज्यादा एक जगह कम होगा तो क्या होगा, पानी बहने लगेगा। तो देखिए बिंदु ई पर प्रेशर ज्यादा है, दाब ज्यादा है, बिंदु डी पर क्या है, प्रेशर आपका कम है। पानी यहाँ से ई से डी की तरफ बहना चालू कर देगा। क्यों? क्योंकि कोई भी चीज लो प्रेशर से हाई सॉरी हाई प्रेशर यानी उच्च दाब से निम्न दाब की तरफ बहता है, ना कि यानी उच्च ऊर्जा से निम्न ऊर्जा की तरफ बहता है। यानी यहाँ की ऊर्जा बिंदु ई पर ऊर्जा ज्यादा है, बिंदु डी पर ऊर्जा कम है, तो बिंदु ई से डी की तरफ बहने लगेगा। अब डी पर जाएगा तो डी पर पानी पहुंच गया। अब देखिए डी पे पहुंच गया, फिर डी से जब एफ है यह नीचे है, यहाँ नीचे है, तो ग्रेविटी के कारण और यहाँ, यहाँ पे प्रेशर कम होने के कारण यहाँ से पानी नीचे की तरफ बहने लगेगा। तो यही होता है Syphon. Syphon क्या है, पानी को एक टैंक से दूसरे टैंक में ले जाने का काम करता है, वो भी बिना मोटर के। नॉर्मल इस समय क्या है कि हम एक मोटर लगाएं, ऐसे पाइप लगाएं, भेजें, लेकिन Syphon बिना मोटर लगाए करता है, इसीलिए Syphon इतना फेमस है। इसका एग्जाम्पल अगर आपको देखना है तो आप लोग जहाँ मिट्टी का तेल पहले जमाने में लेने जाते थे तो एक बड़ा सा टैंक आता था ऐसे, उस टैंक से क्या रहता था, ये टैंक रहता था, इस टैंक में कोई भी यहाँ से छेद नहीं रहता था, तो इसमें से मिट्टी का तेल निकालने के लिए एक पाइप लगाते थे, ऐसे एक पाइप लगाते थे और यहाँ पे पाइप पे मुंह से खींचते थे। तो यहाँ पे लो प्रेशर मुंह पे खींचते थे, मतलब यहाँ हवा निकालेंगे तो लो प्रेशर हो जाएगा, यानी निम्न दाब। और पानी के अंदर उच्च दाब रहता था, तो पानी या मिट्टी का तेल यहाँ से बहता हुआ इधर आ जाता था, तो यहाँ किसी बर्तन में इकट्ठा कर लेते थे। तो यही Syphon का एक एग्जाम्पल है। दूसरा क्या है, इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है? तो पहला तो देख लिए कि किसी बंद बर्तन जहाँ से निकालने का छेद ना हो तो ऊपर से पाइप डाल के और नीचे वाले किसी बर्तन में पानी या कोई भी मिट्टी का तेल निकाल सकते हैं। दूसरा क्या है, यहाँ पे जैसे देखिए पहाड़ी, बीच में पहाड़ी है और दो साइड दो झील मान लीजिए या अलग-अलग जलाशय मान लीजिए या टैंक मान लीजिए, तो यहाँ से पानी इधर भेजने के लिए दूसरा हो गया। तीसरा क्या है, घाटी में अलग-अलग दो जल है, तो देखो जैसे कि दो नहर है, एक नहर है नहर, फिर उसके बगल में एक नहर है, तो यहाँ से पानी यहाँ भेजने, अगर बीच में कोई मानिए मिट्टी का दीवार वाला है तो पानी को यहाँ से यहाँ भेजने के लिए भी Syphon उपयोग कर सकते हैं। कब? जब एक पानी नहर में, इस मानो ये पहला ए नहर है और यह बी नहर है, तो क्या अगर ए नहर में पानी ज़्यादा है मतलब उसकी ऊंचाई ज़्यादा है, बी में ऊंचाई कम है, तो यहाँ ए से बी में पानी भेजा जा सकता है। एक पाइप Syphon लगा देंगे, जैसे यहाँ पर लगा हुआ है, मान लो एक नहर ए है, ये नहर बी है, यहाँ से ऐसे लगा देंगे और ये पानी यहाँ से यहाँ जाने लगेगा। तो Syphon का काम यही था कि दो जलाशयों को जोड़ने में, बंद बर्तन से पानी या मिट्टी का तेल निकालने में बिना किसी ऊर्जा खर्च के, यही है Syphon. और चैप्टर फोर यहीं समाप्त हुआ। नेक्स्ट क्लास में हम चैप्टर फाइव पढ़ेंगे। और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को क्लास में जुड़ने के लिए।